राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज की हमारी कहानी का नाम है ननद का शासन। नई दुल्हन रीमा कुछ रस्मों के बाद सोफे पे चुपचाप बैठी थी। तभी बड़ी ननद मीना बोली, अरे तुम्हारी माँ ने तुम्हें बताया नहीं, दुल्हा दुल्हन के खेल रस्म के बाद अब तुम्हें घर की सभी बड़ी महिलाओं के पैर छूकर शगुन देना होगा। चलो उठो, सभी को देरी हो रही है। बुआ चाची जी लोगों को तो निकलना है, वरना बाद में हमें सुनाएंगे। बहू के मायके से तो कुछ आया ही नहीं। रीमा को याद आया कि उसकी माँ ने विदाई के समय एक पर्स में अलग से लिफाफे बना के रखे थे, ये बोलकर कि जब भी कहा जाए तब निकाल कर बड़े बुजुर्गों के पैर छूकर दे देना। दीदी सुबह से ही एक साड़ी पहन के रखी है इसने, क्या सोचेंगे, नई बहू के पास साड़ी नहीं है। आप तो हमारे घर वाले को अच्छे से जानती हो, कैसी कैसी बातें बनाती है ताई चाची लोग। एक काम करते हैं, रीमा की साड़ी बदलवा देते हैं। आखिर इतने चढ़ाई में चढ़ाई है, लोग भी तो देखे कितनी महंगी बनारसी सिल्क की साड़ियाँ भेंट की है हमारी माँ ने। हाँ तू सही कहती है छोटी, चलो रीमा मैं तुम्हारे लिए भारी साड़ी और जेवर निकाल देती हूँ, वही पहनकर पैर छुआई की रस्म करना। दोनों नंदों की बात सुन रीमा चुपचाप अपने कमरे में चली गई। जेठ की गर्मी में जहाँ अच्छे अच्छों का पसीना छूट जाते हैं, वहाँ सोचो नई दुल्हन के क्या हाल होंगे। लहंगा, भारी साड़ी, दो दो चुन्नी, गठजोड़ा, भारी चुभते जेवर, करती क्या, किससे कहती, नई बहू थी वो। और यहाँ तो जब से शादी तय हुई है तभी से दोनों नंदों का राज शुरू हो गया है। सास मनोरमा जी के तेवर अभी पता ही नहीं थे, क्योंकि शादी का सारा कार्यभार दोनों ननद रानी मीना कविता ने उठा रखा था। दोनों ननद रीमा को कपड़े जेवर कौन से पहनने हैं, कैसे तैयार, मेकअप क्या होना है, सब बताकर कमरे से बाहर आ गई और अपने काम में व्यस्त हो गई। थोड़ी देर बाद जब छोटी ननद कविता उसे लेने पहुंची तो देखकर गुस्से में बोली, अरे रीमा, तुमसे कहा था ना दीदी के बताए हिसाब से तैयार होना, ये तुमने सस्ती भादी साड़ी क्यों पहन ली? देखते ही समझ में आ रही है तुम्हारे मायके से आई है।
देखो ये मायके लगाओ वहीं छोड़कर आओ, ससुराल के नियम अपनाओ, नई दुल्हन हो, अच्छे से हैवी साड़ी पहनो। इतने में मनोरमा जी कमरे में पहुंची और बोली, अब जो है जैसा है ठीक है, सब चुपचाप नीचे चलेंगे, जाओ अभी, बाद में देखी जाएगी। और बहू तुम बहुत सुंदर लग रही हो, चलो। इतना सुनते ही कविता चुप तो हो गई पर मन ही मन कसमसा गई। जब रीमा सबके साथ बैठी तो मीना भी गुस्से में थी। रीमा बड़े ध्यान से सबके पैर छूकर लिफाफा थमा रही थी। इतने में मीना बोली, अरे ये हमारी दादी माँ है, इनके पैर घुटनों तक दबा दबा कर पकड़ो, बहुत आशीर्वाद मिलेगा। और ये दोनों बुआ भी बहुत बड़ी है, इनके भी पैर अच्छे से दबाओ, ये नहीं कि सिर्फ घुटना टच किया और हो गया। मनोरमा जी दोनों बेटियों को देख रही थी, कुछ अलग ही रंग ढंग है दोनों के। तभी रीमा उनके पैर छूती है। वे झट से उसे गले लगा के कहती है, आज से मैं तुम्हारी सास से ज्यादा माँ हूँ, किसी बात की चिंता मत करना। उसके बाद उसने मीना दीदी के पैर छुए। कविता की तरफ बढ़ी ही थी कि मनोरमा जी बोली, इसकी शादी भले ही तुमसे पहले हुई है पर ये तुमसे छोटी है, जिसके पैर नहीं गले लगो। और मैं चाहती हूँ मीना भी अपनी भाभी के गले लगे ताकि प्यार और अपनापन बना रहे। ना चाहते हुए भी दोनों ने रीमा को गले लगा लिया। अगले दिन बहू की पहली रसोई होनी थी। कुछ मेहमान चले गए थे, मगर खास खास लोग खाना खाने के बाद ही जाने वाले थे। मीना कविता दोनों ने रीमा को रात को ही खाने का मेन्यू समझा दिया और कहा, वैसे तो उमा तुम्हारी मदद कर देगी, मगर मीठा तुम्हें खुद ही बनाना है। और हाँ, पूजन से पहले चौके में कुछ भी जूठा गंदा नहीं होना चाहिए, ध्यान रखना। हमारी माँ ने हमें बचपन से ही सख्ती से नियमों में रखा है, इसीलिए हम समझा रहे हैं। अगर तुमने रसोई में कुछ भी गड़बड़ की तो बहुत डांट पड़ेगी, इसीलिए सावधान रहना। अपनी नंदों की बात सुन रीमा जैसे बौखला सी गई। इतनी सख्ती, हे भगवान, सोचा था पढ़े लिखे लोगों का घर है, कुछ तो छूट देंगे, मगर यहाँ तो सौ साल पुराने रूढ़िवादी रीति रिवाज आज भी चल रहे हैं। जब से इस घर में आई हूँ, ये नहीं होता, वो नहीं कर सकते, इतने सारे नियम, आखिर कैसे घर में मेरी पार पड़ेगी। मैं तो सुमित से कह दूंगी, निभाने दो अपनी माँ बहन को ये नियम, मुझे लेकर दूसरे शहर बस जाओ, मुझे नहीं रहना ऐसे सिर फिरों के संग। रीमा सुबह जल्दी उठ गई अपनी पहली रसोई बनाने के लिए, या यूं कहे रात भर उसे नींद ही कहाँ आई थी। जैसे रसोई में पहुंची, साफ सफाई चल रही थी। मनोरमा जी बोली, इतनी जल्दी क्यों आ गई, अभी तो सात बजा है, साफ सफाई करवा रही हूँ। नौ बजे भी खाना बनाना शुरू किया तो बारह बजे तक आराम से निपट जाएंगे। वैसे भी यहाँ लंच एक से दो के बीच में ही किया जाता है। वो क्या कहती कि आपकी दोनों महान बेटियों ने जो धमकी दी थी उसी को सुनकर पूरी रात बेचैन रही और सुबह नींद जल्दी खुल गई। फिर भी बोली, मम्मी जी कोई काम हो तो बता दीजिए, अभी निपटा दूंगी। और मीठे में क्या बनेगा, तुम इतनी चिंता मत करो, जाओ जाकर अपने कमरे में आराम करो, थोड़ी देर बाद चाय भिजवाती हूँ, उसके बाद जब कहूँ तब आ जाना। सास की बात सुनकर चुपचाप रीमा अपने कमरे में चली गई। सुबह के ग्यारह बज रहे थे। मीना कविता ने सोचा, चलो अब रसोई का मुआयना किया जाए। दोनों रसोई में पहुंची तो चीख उठी, रीमा ये क्या कर रही हो, अभी तो भगवान को भोग लगाना है और तुम रसोई के कोने में बैठकर ठूंस रही हो। यही सब सिखाया है तुम्हारे माँ बाप ने। ये सब माँ ने देख लिया तो पता नहीं क्या होगा। तभी रसोई में मनोरमा जी जो आ जाती है, अरे क्या हो गया तुम दोनों को, बहू से ऐसे बात क्यों कर रही हो? माँ सब कुछ तुम अपनी आंखों से देख लो, फिर हमसे पूछना। अच्छा तुम दोनों जाओ यहाँ से, मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात करना है। और रीमा बेटा तुम आराम से खाओ और कमरे में जाकर तैयार हो जाओ, और हाँ तुम्हें जो पसंद हो वो साड़ी पहन लेना, गर्मी बहुत है, जो कंफर्टेबल होगा वही पहनना। बोल अपनी दोनों बेटियों को अपने कमरे में ले गई। तब गुस्से में बड़ी बेटी मीना चिल्लाई, मेरा हाथ छोड़ो माँ, बहू के आते ही तुम तो बदल गई, देख नहीं रही कि वो क्या कर रही है। आप बहू से डरने लगी, उसकी मर्जी से काम करोगी तो कल को आठ आठ आंसू रोओगी। अरे हम तो तुम्हारी मदद ही कर रहे हैं, इस घर के नियम समझा रहे हैं कि बहू को कैसे रहना चाहिए, ये बता रहे हैं, और एक तुम हो उल्टा सीधा किए जा रही हो। हम दोनों बहनों के लिए तो इतना अनुशासन रखती थी और आज खुद का अनुशासन खुद ही भूल गई। देखो तुम्हारी बहू ने चौका जूठ कर दिया, कुछ लिहाज भी नहीं है। हमने तो एक बार आपकी गैर हाजिरी में मैगी बना ली थी, कितना डांट फटकार की थी आपने, और आज बहू कटोरी में भर भर के खा रही है, उसे रोका भी नहीं जा रहा, उल्टा आप हमें चिल्ला रही हैं। आप तो दोगली निकली माँ, हमें आपसे ये उम्मीद नहीं थी कि बेटियों के लिए नियम अलग और बहू के लिए नियम अलग रखेंगी। छोटी बेटी गुस्से में बोली, बल्कि लोगों के घर में तो बेटियों को पूरी आज़ादी दी जाती है, मगर आप और आपके कड़े नियम कभी हमें चैन की सांस नहीं लेने देते थे, और आज अपनी बहू को इतनी छूट दे रही हो, देख कर तो मेरा खून खौल गया है। वो तो भगवान की दया रही कि हम दोनों को इतनी अच्छी ससुराल मिली। छोटी तो अपने पति के साथ बाहर रहती है, मैं सास ससुर के साथ रहती हूँ, मगर वो मुझे माँ बाप से बढ़कर प्यार देते हैं, हर तरह की आज़ादी दे रखी है, कपड़ा हो या खाना पीना, कभी भी रोक टोक नहीं करते, कहीं आती जाती भी हूँ तो पूछते भी नहीं। सच मायके से ज्यादा सुख मिले हैं हमें ससुराल में। दोनों की बात सुन मनोरमा जी बोली, मेरी प्यारी बच्चियों, मैं कुछ नहीं बदली, तुम खुद देखो, जब हम शिफॉन जॉर्जेट की साड़ियों में घूम रहे हैं तो उसको इतना भारी बनारसी सिल्क साड़ी क्यों पहनना, तुमने देखा नहीं, पूरा ब्लाउज पसीने से भीगा हुआ था। और रही रसोई जूठा करने की बात तो सुनो, सारा खाना बन चुका है, मीठे का भोग मैंने लगा दिया है। जब मैं पूजा कर रही थी तब उसे चक्कर आ गया। मेरे पूछने से बोली, शादी की रस्मों के कारण चार दिन से ढंग से खाना नहीं खाया और विदाई के बाद एक निवाला हलक से नहीं उतारा है बेचारी ने। अब एक बात बताओ, जो माँ अपनी बेटियों को भगवान के भोग से भी पहले खाना खिलाती थी, वो आज अपनी बहू को भोग लगाने के बाद खाना नहीं दे सकती। और मेरी प्यारी लाडलियों, तुमने अपने सवाल का जवाब खुद ही दे दिया। मैंने तुम्हें इतने कड़े अनुशासन नियम कायदे में इसलिए रखा ताकि तुम कभी भी अपने ससुराल में ये ना सुनो कि तुम्हारी माँ ने तुम्हें कुछ सिखाया नहीं। मैंने हर तरीके से तुम्हें परफेक्ट बनाने की कोशिश की और देखो आज तुम दोनों घर ही नहीं बाहर के काम काज भी कितने अच्छे से संभालती हो। पूरे ससुराल में तुम्हारी वाह वाही होती है। तुम दोनों की सास पूरी शादी में तुम्हारी तारीफ करते नहीं थक रही थी। सास ही क्यों, मैं भी, क्योंकि तुमने अपने भाई की शादी कितने अच्छे से संभाली। मुझे तो पता ही नहीं चला कि कब शादी के काम की शुरुआत हुई और वो कब आकर खत्म हो गए। मक्खन मलाई से तुमने सारा काम निपटाया। तुम्हारे पापा भी बहुत डरे हुए थे कि कैसे होगा, क्या होगा, मगर देखो तुम दोनों ने कैसी निपुणता से सब कुछ संभाला, इसमें तो कोई शक ही नहीं। तुम तो मेरी दोनों बेटियां सर्वगुण संपन्न हो, मगर अब जो तुम दोनों कर रही हो उसके दूरगामी परिणाम घातक साबित हो सकते हैं। नई नई अपनी भाभी के मन में ऐसे कांटों के बीज बोओगी, कड़वी बातें बोलोगी तो आगे चलकर जब मैं असहाय हो जाऊंगी या नहीं रहूंगी तो कभी अपनी भाभी से प्यार समर्पण की उम्मीद मत करना। दोनों अचंभे से अपनी माँ की तरफ देख रही थी कि फिर मनोरमा जी बोली, क्या कहते हैं तुम्हारी भाषा में, first impression is last impression. आज तुम दोनों ननद इतना भयानक डरावना रूप दिखा रही हो, सोचो कल तुम प्रेम से बात भी करोगी ना तो उसे शक ही होगा कि आप दोनों इतने अच्छे से बात ही नहीं कर सकते। मैं चाहती हूँ आज तक मेरी दो बेटियां थी, अब रीमा को मिलाकर मेरी तीन बेटियां हो जाए। इसकी माँ ने मुझे शुरू में ही बता दिया था, पढ़ाई लिखाई के सिलसिले में हॉस्टल और पीजी में ही रही, घर के काम काज में हाथ थोड़ा तंग है। और हाँ, माना मैंने तुम्हारे भविष्य के बारे में सोचा, मेरी नीतियाँ कुछ अलग थी। अब हर माँ एक जैसी नीति को अपना नहीं सकती, क्योंकि परवरिश के कोई नियम नहीं होते। हर माँ अपने हिसाब से अपने बच्चों को पालती पोसती है। तो मुझे उसकी माँ सुषमा जी के बातों में भी कुछ गलत नहीं लगा। अब हम चाहते हैं कि रीमा हमारे हिसाब से ढल जाए तो उसे कुछ वक्त देते हैं, कुछ अपनी तरफ से समझाते हैं। देखना धीरे धीरे वो भी तुम दोनों की तरह निपुण हो जाएगी। मगर अचानक से उससे इतनी उम्मीद करना, बात बात पे टोकना झगड़े का कारण बन सकती है।
इसीलिए संयम से काम लेते हैं। हम तीनों मिलकर उसे अपने घर के नियम के बारे में धीरे धीरे समझा देंगे। मुझे पूरा भरोसा है, जैसे तुम दोनों ने सीखी वैसे ही वो भी सीखकर एक दिन मेरी दोनों बेटियों की तरह परिवार में सामंजस्य बैठा लेगी और हर जगह वाहवाही लूट कर ले आएगी। मीना कविता दोनों एक दूसरे के तरफ देखती है। माँ की बात तो पहले भी सोने की तरह खड़ी थी, आज भी खड़ी है। ठीक ही तो कह रही है, हर जगह एक जैसी परवरिश नहीं होती, फिर हमारा भी तो कर्तव्य बनता है घर आए नए सदस्य के साथ प्रेम और सौहार्द से बात करना, ना कि बात बात पर ताने तंज छिट्टाकसी करना। दोनों बेटियां एक साथ बोल पड़ी, माँ आपके चरण कहाँ है, आपको प्रणाम करना है। आपने तो हमें बहुत बड़ी गलती करने से रोक लिया, वरना हम दोनों मिलकर उस अकेली का क्लास लगाने में लगे थे। जो हमारी माँ ने हमारे साथ किया हम उसके साथ करने की सोच रहे थे, जबकि वो भी हमारी माँ ने किया है। वो उनकी परवरिश थी, अब जो करने जा रही है वो उसका कर्तव्य है। थैंक यू माँ। पूरी जिंदगी हम खुशियों की तलाश करते रहते हैं, जबकि वो तो हमारे सामने होती है। बोलकर दोनों बेटियां मनोरमा जी के गले से लिपट गई। तो दोस्तों, आशा करती हूँ कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।